Hello students, welcome to AspireAcademy. मैं हूं Tarique Anwar और बच्चों आज के इस लेक्चर में जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है आपका Geometric Mean. तो आज के इस लेक्चर में आप लोग सीखेंगे किस तरह से दो दिए हुए नंबर के बीच में हम लोग सिंगल Geometric Mean को इंसर्ट करते हैं और फिर दो दिए हुए नंबर के बीच में हम लोग n numbers of geometric mean insert करते हैं। तो ये आपका Geometric Progression का लेक्चर नंबर फाइव है। इससे पहले हम लोग Geometric Progression का ऑलरेडी बहुत सारा टॉपिक डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें एन, अ, किसी भी Geometric Progression का एन टर्म कैसे फाइंड आउट करते हैं, सम ऑफ एन टर्म्स कैसे फाइंड आउट करते हैं, Geometric Progression का क्या properties होता है, ये सब ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग मीन देखने वाले हैं, है ना, Geometric Mean, जिसको आप शॉर्ट में जीएम भी बोलते हैं। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं और देखते हैं किस तरह से दो दिए हुए नंबर के बीच में हम लोग सिंगल या फिर दो दिए हुए नंबर, अ, नंबर्स के बीच में हम लोग n numbers of, uh, geometric mean insert करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला जो टॉपिक है आपका बोलना है कि single geometric mean between two given numbers. ठीक है, तो मान लेते हैं कि let G be the GM between A and B। ठीक है, यही दो नंबर है। ठीक है, A और B आपका दो नंबर है, उसके बीच में एक सिंगल जीएम जिसको हम लोग G बोल लिए हैं, ये इंसर्ट करना है। ठीक है, तो चलिए कोई बात नहीं है, देखते हैं क्या है। A और B के बीच में आपको एक सिंगल जीएम G insert करना है। ठीक है, तो चलिए ये A, G और B क्या होगा, G.P में होगा। किस चीज में होगा ये, G.P होगा। ठीक है, अब आ जाइए, अब आपको मालूम है कि अगर इससे पहले भी आपको बताया गया था, है ना, क्या होता है G.P में हम लोग कॉमन रेशियो इक्वल कर लेते हैं। ठीक है, तो अगर ये G.P में है तो क्या हो जाएगा, यहां से आपका G by A is equal to B by G हो जाएगा, होगा ना। इससे इसका रेशियो और इससे इसका रेशियो दोनों क्या होगा, इक्वल होगा। ठीक है, अब जब इक्वल होगा तो ये कर लिए, इसके बाद फिर क्या होगा, देखिए यहां से आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए तो G square is equal to A B हो जाएगा, G square is equal to A B हो जाएगा। तो आपको जी फाइंड आउट करना था, तो जी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, अंडर रूट ए बी। ठीक है, तो याद रखिएगा कि अगर दो नंबर के बीच में अगर आपको जी एम निकालना हो तो क्या कर लेंगे, अंडर रूट ए बी कर लेंगे। ठीक है, जैसे एक एग्जांपल छोटा सा ले लेते हैं यहाँ पर।
कि चार और नौ के बीच में एक आपको सिंगल जीएम इंसर्ट करना है, ठीक है। तो क्या करेंगे, मान लेंगे कि ये आपका जी है। अभी अभी देखें क्या आया, जी कैसे निकालेंगे, इसका स्क्वायर रूट कर लेंगे, है ना, इस दोनों नंबर का फोर इंटू नाइन कितना हो जाएगा ये आपका थर्टी सिक्स, जो कि कितना हो जाएगा सिक्स, है ना। तो फोर और नाइन के बीच में जो जीएम आएगा वो क्या आएगा आपका सिक्स आएगा, ठीक है। एक बार एम पर भी नजर डाल लें, ठीक है ना। एम का क्या रिलेशन था, है ना, ए और वहां ए से लिखते थे एम को, है ना, अर्थमेटिक मीन को, और ये बी है, तो क्या हो जाता था यहां से A is equal to A plus B by two. ये सब रिजल्ट याद रखिएगा, आगे जब हम लोग पढ़ेंगे रिलेशन बिटवीन, है ना, arithmetic mean and geometric mean, तो वो सब बहुत काम आने वाला है, ठीक है। तो यही रहा कि किसी भी दो नंबर के बीच में हम लोग किस तरह से सिंगल जीएम इंसर्ट करते हैं, ठीक है। तो ये जी क्या हो जाएगा, रूट में ए इंटू बी, ठीक है। अब आ जाते हैं, अब क्या बोल रहा है, in numbers of geometric mean आपको इंसर्ट करना है दो नंबर के बीच में, ठीक है। तो मान लेते हैं कि let G one, G two, G three, G four, इस तरह से G N be N G M's between दो नंबर आपका कौन सा, ए एंड बी, ठीक है। ए और बी के बीच में आपका क्या है, ये n numbers of geometric mean है, ठीक है। यानी कहने का मतलब ये रहा आपका ए और ये रहा आपका बी, ठीक है। इसके बीच में आपको एन नंबर्स, ठीक है ना, यानी G one, G two, G three, इस तरह से ये इसको इंसर्ट करना है आपको, ठीक है। तो अब बताना होगा कि ये जी वन क्या होगा, जी टू क्या होगा, जी थ्री, ये सब आपको निकालना है यहां से, ठीक है। अब आ जाइए, देखिए कैसे करेंगे। यहाँ फर्स्ट टर्म है तो ये भी क्या चीज किसमें होगा, ये G P में ही होगा ना, है ना। अब आ जाइए, फर्स्ट टर्म आपको मालूम है, G P में क्या चाहिए आपको, फर्स्ट टर्म और कॉमन रेशियो। अगर आप कॉमन रेशियो फाइंड आउट कर लेते हैं तो बाकी का जो भी G one, G two, G three है आप आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट टर्म यहां पर आपका ए है। अब एक चीज यहां देखिए, यहां पर कितना जीएम आप इंसर्ट कर रहे हैं, यानी जी वन से लेके जी एन तक कितना नंबर ऑफ टर्म्स है, एन है, कितना है, एन है, है ना, एन नंबर ऑफ टर्म्स है, ठीक है। ये आपका एन हुआ, ठीक है, एन ये हुआ, एक यहां है और एक यहां है, यानी अभी जो आपके पास जो ये सीक्वेंस दिख रहा है इसमें टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितना है, n plus two, n plus two terms हुआ। कैसे, n तो आप ये बीच में इंसर्ट कर रहे हैं, ठीक है, n ए और बी के बीच में आप क्या कर रहे हैं, n नंबर ऑफ जीएम्स आप वहां पे इंसर्ट कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद एक तो ए हुआ और दूसरा बी, है ना, दो के बीच में, तो n प्लस टू, यानी अभी टोटल नंबर ऑफ टर्म्स क्या हो जाएगा, n प्लस टू। यानी कहने का मतलब b जो होगा आपका सबसे लास्ट टर्म क्या है, b है, यानी b को क्या लिख सकते हैं आप, t n plus two th term. B को क्या लिख सकते हैं, t ये n प्लस टू एथ टर्म लिख सकते हैं ना। अब आ जाइए, तो ये रहा आपका b, है ना। टी एन का क्या फॉर्मूला होता है आपका, a इंटू आर का पावर n माइनस वन, ठीक है। तो यहां से क्या हो जाएगा फिर देखिए, फर्स्ट टर्म तो आपका यहाँ ए ही है, और थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं यहां पर लिख दीजिए कि let R be the common ratio, ठीक है। तो क्या हो जाएगा देखिए, ए और आर का पावर जितना नंबर ऑफ टर्म्स है उसमें से एक माइनस कर लेते हैं आप, तो यहाँ टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितना है, n प्लस टू है। तो n प्लस टू में से अगर आप एक माइनस करते हैं तो कितना बच जाएगा, n प्लस वन बच जाएगा, ठीक है। तो आपको यहां से r निकालना है, तो यहां से क्या हो जाएगा, b by A is equal to R का पावर n प्लस वन। तो यहां से r जो निकल के आएगा वो क्या हो जाएगा, b बाई ए, और इसका पावर इधर आके क्या हो जाएगा, वन बाई एन प्लस वन। तो ये रहा आपका कॉमन रेशियो, यहां आपका फर्स्ट टर्म है। तो अब चलिए यहां से हम लोग अब जो भी आपको जीएम लिखना है यहां से आसानी से लिख सकते हैं। तो आइए सबसे पहला हम लोग लिखते हैं जी वन, जी वन, ठीक है ना। जी वन क्या है, सेकेंड टर्म है, और सेकेंड टर्म को आप क्या लिख सकते हैं, ए आर, है ना। ये सब तो G P के साथ बहुत डील कर चुके हैं, है ना। सेकेंड टर्म क्या हो जाएगा, ए आर हो जाएगा, है ना। एक G P कैसे लिखते हैं आप, अगर फर्स्ट टर्म और कॉमन रेशियो मालूम हो ए और आर, तो क्या हो जाएगा, A, A R, A R square, A R cube, इस तरह से हम लोग लिखते जाते हैं, है ना, ठीक है। अब आ जाइए ए, ए तो है ही आपका, आर कितना आया, बी बाई ए का पावर, यहां से क्या आया, बी बाई ए का power one by N plus one, ठीक है। फिर जी टू कैसे निकालिएगा, ए आर स्क्वायर, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ए इंटू और ये बी बाई ए का पावर स्क्वायर है तो ये two by N plus one हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह जी थ्री जी फोर जितना भी आपको बोलता है आप आसानी से निकाल दीजिएगा। तो ये Nth जो जियोमेट्रिकल मीन होगा, Geometric Mean होगा वो क्या हो जाएगा, ए आर एन हो जाएगा। देखिए जी टू है तो ए आर स्क्वायर है, तो जी एन होगा तो ए आर का पावर एन हो जाएगा। तो यहां से ये A into B by A का power n by n plus one. तो यही रहा आपका कि किस तरह से हम लोग दो दिए हुए नंबर के बीच में हम लोग Geometric Mean इंसर्ट करते हैं, जितना भी दिल करे इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब आगे क्वेश्चन ले, लेते हैं, देखते हैं उसमें क्या बोल रहा है, ठीक है। <clears throat> इंसर्ट सेवन Geometric मीन्स, अभी यहां पर सात आपको इंसर्ट करना है, कितना कितना के बीच में, टू एंड वन सिक्सटी टू के बीच में, ठीक है। सेवन जी एम आपको इंसर्ट करना है, ठीक है। तो मान लेते हैं कि let G one, G two, G three, seven है तो जी सेवन है ना, be seven G M's between two and one sixty two, यानी दो और एक सौ बासठ के बीच में यही सात आप माने हैं। तो ये दो हो गया, G one, G two, G three, G four, G five, G six, G seven और लास्ट में वन सिक्सटी टू, ठीक है। अब आ जाइए, अब कॉमन रेशियो निकाल लीजिए, ठीक है ना। ए आपका यहाँ कितना हो गया, टू हो गया, और बी कितना हो गया, वन सिक्सटी टू। अभी अभी आपको बताया गया कि कॉमन रेशियो आप कैसे निकालेंगे। देखिए बी बाई ए का power one by n plus one, ठीक है। आप यहां से भी ये भी यूज कर सकते हैं या फिर आप वहां से भी डायरेक्ट यूज कर सकते हैं कि वन सिक्सटी टू, वन सिक्सटी टू जो होगा वो कौन सा टर्म होगा, सात तो आप इंसर्ट कर रहे हैं, ठीक है, और दो पहले से हैं, तो ये कौन सा टर्म हो जाएगा, नाइन्थ टर्म हो जाएगा। क्या हो जाएगा, नाइन्थ टर्म हो जाएगा। यानी 162 is equal to A into, फिर मान लीजिएगा कि आर यहाँ आपका, मान लीजिए कि let R be the common ratio या कॉमन रेशियो आर मान लीजिए, ठीक है ना, ये कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा। कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा, ठीक है। तो अब आ जाइए यहां से, तो यहां से आर का power eight is equal to कितना हो जाएगा, देखिए ये ए डिवाइड में आ जाएगा आपका, तो ये 162 और ए कितना है 2, तो यहां से ये कैंसिल हो जाएगा। कैंसिल हो जाने के बाद ये आपके पास बचेगा 81, ठीक है। तो क्या बच गया आपके पास, तो आर कितना हो जाएगा, 81 का पावर वन बाई एट, ठीक है। ऐसे भी कर सकते हैं, या आपको अभी जो बताया गया कि ये बी बाई ए और इसका power one by n plus one, ये भी कर सकते हैं, ठीक है, बात एक ही है, ठीक है। तो अब आ जाइए, तो यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा। अब इसको यहाँ से आर आपको फाइंड आउट करना है, तो आपको मालूम है 81 को आप क्या लिख सकते हैं, 3 का पावर 4, ठीक है, 3 का पावर जो 4 होता है वो कितना होता है, 81 होता है। और यहाँ ये कितना है आपका 8, इससे ये कैंसिल हो जाएगा आपका 2, यानी बच गया 3 का पावर वन बाई टू बचा, यानी कहने का मतलब रूट थ्री। तो ये रहा आपका जो कॉमन रेशियो आपका आया वो क्या आया, रूट थ्री आया, ठीक है। फर्स्ट टर्म आपको मालूम है कितना है, 2 है, बस हो गया। अब वन बाई वन सब निकाल दीजिए। जी वन, जी वन कितना होगा, ए आर, ए कितना है आपका, ए कितना है रूट थ्री, और सॉरी ए कितना है 2, और आर कितना आया रूट थ्री, ठीक है। दूसरा G two A R square, तो यानी टू इंटू ये आपका रूट थ्री का स्क्वायर, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री होगा तो ये कितना हो जाएगा आपका सिक्स हो जाएगा, ठीक है। जी थ्री, जी थ्री कितना हो जाएगा ए आर क्यूब, ठीक है, तो टू इंटू ये आपका रूट थ्री का क्यूब हो जाएगा, तो टू इंटू रूट थ्री का क्यूब कितना हो जाएगा, थ्री रूट थ्री हो जाएगा, है ना। जब इसको तीन बार मल्टीप्लाई कर दीजिएगा आप, है ना, तो ये थ्री दे देगा और ये आपका रूट थ्री, ठीक है, यानी यहाँ से सिक्स रूट थ्री। तो इसी तरीके से आगे आप जी फोर, जी फाइव सब निकाल सकते हैं। हम अब जी सेवन निकाल देते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ से ये ए आर सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ए कितना है आपका टू, आर कितना आया है रूट थ्री और इसका पावर सिक्स, ठीक है। अब रूट थ्री के पावर सिक्स के साथ डील कर लीजिए, ठीक है। ये सिक्स है, इसका पावर आप वन बाई टू लिख सकते हैं। अब बाहर में सिक्स है, इससे ये कैंसिल हो जाएगा थ्री टाइम्स, तो थ्री का पावर थ्री बचेगा, यानी ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, ठीक है। या इसको सिक्स टाइम लिखिएगा तो ये दो पेयर मिलके तीन देगा, फिर अगला जो दो पेयर होगा वो तीन देगा, फिर अगला जो दो पेयर यानी three into three into three मिलेगा, यानी twenty seven, twenty seven into two fifty four. तो इस तरह से आप जी सेवन तक निकाल सकते हैं आसानी से, ठीक। बस यही है, इसमें आपको सिर्फ कॉमन रेशियो फाइंड आउट कर लेना है कि क्या होगा, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग जो भी आपको बोले दो नंबर के बीच में इंसर्ट करने के लिए कर सकते हैं। यहां क्या बोल रहा है, इंसर्ट थ्री नंबर्स, तीन नंबर आपको यहां पे इंसर्ट करना है between one and 256 so that the resulting sequence in GP. यानी कहने का मतलब कि आपके पास वन और 256 के बीच में कितना है, थ्री नंबर इंसर्ट करना है। इस तरह से जो रिजल्टिंग सीक्वेंस हो वो G P है। यानी कहने का मतलब आपसे यहां पर यह बोल रहा है कि जीएम इंसर्ट कीजिए, ठीक है।
तीन जीएम आप यहाँ पर इंसर्ट कर दीजिए, ठीक है। तो मान लेते हैं कि लेट आपका जी वन, जी टू और G three be three G M's between कितना है, वन एंड टू फिफ्टी सिक्स, ठीक है, एक और दो सौ छप्पन, इसके बीच में आपको तीन जीएम इंसर्ट करना है। तो ये जी वन, जी टू और जी थ्री लिख दीजिए, ठीक है, यही रहा। फिर यहां से क्या करना है, फर्स्ट टर्म तो आपको यहां पर दिख ही रहा है कि ये वन होगा, ठीक है। मान लीजिए आर जो है आपका कॉमन रेशियो है और वो यहां से निकाल लेना है, ठीक है। तो चलिए यहां से अब 256 is equal to fifth term ये भी कर सकते हैं, या are is equal to ये आपका बी है, है ना, यानी 256 बाई वन और इसका पावर वन बाई एन प्लस वन। तो कितना जीएम आप इंसर्ट कर रहे हैं, तीन, तो ये कितना हो जाएगा, तीन प्लस वन, ठीक है। या नहीं तो आप वो भी करते कि 256 इज इक्वल टू कौन सा टर्म हो जाएगा, फिफ्थ टर्म हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, ए आर फोर। तो बात वही आ रहा है, थ्री प्लस वन देख रहे हैं पावर फोर ही आएगा, ठीक है। तो चलिए, तो यहां से ये आपका 256 और इसका पावर वन बाई फोर हो जाएगा, ठीक है। तो 256 को आप कितना लिख सकते हैं, हम्म, दो का पावर पांच जो होता है बत्तीस, चौसठ, एक सौ अट्ठाईस, दो सौ छप्पन, है ना, यानी एट लिख सकते हैं, टू का पावर एट आप लिख सकते हैं, ठीक है। आ, दो का पावर एट आपका दो सौ छप्पन, हाँ दो सौ छप्पन हो जाएगा यहाँ से। तो यहाँ चार है, तो एक काम करते हैं, इसका चार का पावर चार लिख सकते हैं, ठीक है। तो छह चौका सोलह चौका चौसठ चौका, हाँ ठीक है। तो यहाँ से आप फोर का पावर फोर लिख सकते हैं। क्यों फोर में लिख रहे हैं, क्योंकि पावर आपका वन बाई फोर है, फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, नहीं भी करते तो फिर दो पर भी रखते तो सॉल्व कर हो ही जाता, ठीक है। तो यहाँ से जो आपका कॉमन रेशियो आया वो कितना आया, फोर आया, ठीक है। कॉमन रेशियो निकल चुका है, फर्स्ट टर्म आपको मालूम है, आर निकल चुका है आपका, ए आपको मालूम है, बस। तो यहां से आप जी वन निकाल लीजिए, जी वन आपका ए आर होगा, जी टू जो होगा वो कितना होगा, ए आर स्क्वायर, और जी थ्री जो होगा वो A R cube. One into four यानी फोर हो जाएगा, यहां से वन इंटू फोर का स्क्वायर बोले तो सिक्सटीन हो जाएगा, ठीक है। ए आर क्यूब यानी वन इंटू फोर का क्यूब, चौसठ, ठीक है। तो यही रहा आपके, ठीक है ना, वन और टू फिफ्टी सिक्स के बीच में जो आपको तीन नंबर बोला गया था वो है आपका चार, उसके बाद सोलह, उसके बाद चौसठ। देख लीजिए ये G P में है, कैसे है, रेशियो ले लीजिए, four by one four, sixteen by four four, sixty four by sixteen four, और फिर आपका two fifty six by sixty four, तो फिर फोर देगा ये। तो इस तरह से ये आपका तीन नंबर निकल के आया, ठीक है। आसान है, याद रखिएगा इस चीज को, ठीक है ना। बस यहाँ पे कॉमन रेशियो कैसे निकालते हैं वो चीज मालूम होना चाहिए, ठीक है। आगे बोला है find the value of n so that, ये जो आपको एक एक्सप्रेशन दिया हुआ है may be the GM between A and B, ठीक है। क्या दे रहा है आपको, यहां से देखिए गिवन क्या है, ये जो है GM between A and B है, ठीक है ना। यानी ए का पावर एन प्लस वन और प्लस बी का पावर एन प्लस वन और बाई बाई में ए का पावर एन और प्लस बी का पावर एन है, वो GM between A and B. Starting में ही बताएं, दो नंबर के बीच का जो जीएम ए और बी के बीच का जो जीएम होगा वो क्या होगा, अंडर रूट ए बी होगा, होगा ना, है ना। तो कहने का मतलब आप इसको ऐसा भी लिख दीजिए, है ना, कि ये आपका ए और बी के बीच का क्या है, जीएम है, ठीक है, है ना। तो कहने का मतलब ये जो हो जाएगा ए का पावर एन प्लस वन और प्लस बी का power n plus one by कितना के बराबर होगा, ये अंडर रूट ए बी, है ना। याद रखिएगा दो नंबर के बीच का जो सिंगल जीएम होता है वो रूट में ए इंटू बी होता है, ठीक है। अब आ जाइए इसको सॉल्व करते हैं, क्या हो जाएगा, यहां से ए का पावर एन प्लस वन और बी का पावर एन प्लस वन और इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, ए बी और यहां से ए का पावर एन और ये बी का पावर एन, ठीक है। <clears throat> तो एन यहां से आपको फाइंड आउट करना है, तो चलिए सॉल्व करते हैं। इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, ठीक है। तो यहां से देखिए रूट में ए बी है तो आप इसको रूट ए और रूट बी भी लिख सकते हैं अलग अलग। तो जब यहां आप मल्टीप्लाई कीजिएगा, ठीक है ना, तो देखिए जब आप रूट ए को और ए के पावर एन से इंटू कीजिएगा तो आपको मालूम है कि इसको आप कितना लिख सकते हैं, ए का पावर हाफ है ना इंटू ए का पावर एन, बेस सेम है तो पावर क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। पावर क्या हो जाएगा, है ना, बेस सेम है तो मल्टीप्लीकेशन में पावर आप ऐड कर लीजिएगा। तो जब इससे इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां पर आपका ए का power n plus one by two हो जाएगा एक, ठीक है। एक रूट बी है तो यहां पर आपका रूट बी रह जाएगा, क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। इसी तरीके से जब b में मल्टीप्लाई करेंगे, है ना, तो यहां से ये आपका रूट ए रह जाएगा और यहां से ये b का power n plus one by two हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया आपका मल्टीप्लिकेशन। अब आ जाइए, अब a यहां दिख रहा है और इसमें है, ठीक है, तो एक काम करते हैं, ए, एक साइड में लेके आते हैं a वाले टर्म को, ठीक है ना। तो यहां से a का पावर n plus one, ये इधर आके माइनस हो जाएगा, a का power n plus one by two into root b, और इधर क्या दिख रहा है आपको, रूट ए और b का power n plus one by two minus ये इधर आके हो जाएगा b का पावर n plus one. ठीक है, अब देखिए यहां से कैसे सिंप्लीफाई करते हैं इसको। अब यहां देखिए, यहां a के पावर में n plus one दिख रहा है, यहां a के पावर में n plus one by two दिख रहा है। अब थोड़ा इसको हम अलग से सिंप्लीफाई कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे ये a के पावर n को आप a n plus one को क्या लिख सकते हैं, a का पावर n इंटू a का पावर वन लिख सकते हैं, ठीक है, और माइनस में a का पावर n और प्लस वन बाई टू, है ना। अभी जैसे मल्टीप्लाई किए थे अभी हम अलग कर ले रहे हैं, है ना। तो ये रहा। अब उसके बाद क्या कर सकते हैं, अब रूट बी है यहाँ पे, क्या है, रूट बी। देखिए यहां से जब आप a का पावर n कॉमन कर सकते हैं, ठीक है, यहां से और यहां से a का पावर n कॉमन आ सकता है। यहां a का पावर वन है और यहां a का पावर हाफ है, यानी कहने का मतलब a का पावर हाफ आप कॉमन ले सकते हैं, ठीक है। A का पावर हाफ जब कॉमन लीजिएगा तो क्या हो जाएगा, देखिए यहां से ये निकल चुका है, a का पावर हाफ निकाले हैं मतलब a का पावर हाफ बचेगा, है ना। A के पावर वन से जब a का पावर हाफ कॉमन कीजिएगा तो a का पावर हाफ बचेगा, ठीक है। कैसे बचेगा वो भी देख लीजिए, है ना। वन बाई टू कॉमन करेंगे तो यहाँ ये डिवाइड में आ जाएगा, ठीक है, बेस सेम है, पावर घट जाएगा, ठीक है, तो one minus one by two यानी फिर से वन बाई टू बचेगा, और इधर क्या बच जाएगा आपके पास, रूट बी, ठीक है। तो फिर ये क्या हो जाएगा, ये दोनों इंटू हो जाएगा तो n plus one by two और इधर में root a minus root b, clear है, ठीक है। तो क्या बच रहा है यहां से देख लीजिए, हम यहां लिख रहे हैं, देखिए, तो यहां से कहने का मतलब कि आप डायरेक्टली क्या कॉमन कर लीजिए, देखिए यहां से a का power n plus one by two common कर लीजिए, ठीक है।
इधर में। तो यहां पर क्या बच रहा है आपके पास, root a minus root b, क्या बच जाएगा, root a minus root b. और इधर में भी सेम वैसा ही टर्म दिख रहा है, तो यहां से आप क्या कीजिए कि b का power n plus one by two common कर लीजिए। तो यहां पर आपके पास एक रूट ए और ये रूट बी दिख रहा है, ठीक है। ये आपका रफ किया हुआ है, समझ में आ गया कि कैसे हुआ ये, है ना। थोड़ा ये सब प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है। अब आ जाइए, ये और ये दोनों इक्वल है, कैंसिल हो जाएगा, है ना, इंटू में है, यहाँ भी इसके साथ इंटू में है और ये भी इंटू में है, ठीक है। तो क्या हो गया यहाँ से देखिए क्या बचा आपके पास, ए का power n plus one by two और इधर में बच गया बी का पावर, ठीक है। इसको डिवाइड में लेके आ जाइए, तो यहाँ से ए का power n plus one by two और ये आपका बी का power n plus one by two है। तो एक काम कीजिए, आप इसको डायरेक्ट ऐसा भी लिख लीजिए, इसका whole power is equal to one, ठीक है। अब इस वन को आप क्या लिख सकते हैं, आपके पास क्या बचा, वन बचा, है ना, इक्वल के उस साइड में। और इधर में क्या दिख रहा है, ए बाई बी का पावर, है ना, n plus one by two है। तो ये a by b, a by b का पावर यहां से ये n plus one by two है और उधर वन है, तो आप वन को ऐसा भी लिख सकते हैं कि ए बाई बी का पावर जीरो, है ना। किसी भी नंबर का पावर अगर आप जीरो कर देते हैं तो उसका वैल्यू कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है। बस यही रहा। तो यहाँ से बेस सेम है तो पावर को आप इक्वेट कर लीजिए जीरो के बराबर, तो यहाँ से n का वैल्यू जो है वो माइनस वन बाई टू हो जाएगा, ठीक है। तो यही रहा आपके n का वैल्यू कि अगर आप n का वैल्यू माइनस वन बाई टू यहां रखते हैं तो क्या हो जाएगा, वो a और b के बीच का जीएफ हो जाएगा, ठीक है। हाँ, तो यही रहा। अब आते हैं, आ, हो गया, n निकालना था आपको, यहां से n निकल चुका है, ठीक है। जैसे ही n का वैल्यू आप यहां पर रखिएगा तो वो a और b के बीच को जीएम आ जाएगा वो, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। बोल रहा है कि prove that the product of n geometric means between two quantities is equal to the nth power, nth power of the single geometric mean between these two quantities. ठीक है, यानी आपको ये बताना है कि अगर आपके पास दो नंबर है ए और बी, ठीक है, और इसके बीच में अगर आप n number of geometric mean अगर इंसर्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो इसका जो प्रोडक्ट होगा कि product of n geometric means, यानी G1 into G2 into G3, ये सब का प्रोडक्ट जो होगा is equal to the nth power, nth power of single geometric mean between these two quantities. बात समझ में आ रहा है? यही आपको ये दिखाना है कि ये सब का प्रोडक्ट इतना के बराबर होगा। क्लियर है? तो चलिए, तो क्या बोल रहा है कि आ जाइए, सबसे पहले मान लेते हैं कि let G one, G two, G three, इस तरह से G N be n geometric means between दो क्वांटिटी कौन कौन सा मान लेते हैं, ए और बी। ठीक है, तो कहने का मतलब आपके ए के, ए और बी के बीच में ये G one, G two, G three इस तरह से जी एन है, ठीक है, और बी। ठीक है, तो ये तो कहानी हम लोग कह चुके हैं। यहां से हम लोग आर निकाल लेते हैं, है ना। मान लीजिए कि आर है, ए, लिख लेते हैं यहां से कि लेट कॉमन रेशियो जो है वो आपका कितना है, आर है। तो आर कैसे निकालिएगा, अभी अभी बताया गया था आपको, बी बाई ए और इसका power one by N plus one, ये रहा आपका कॉमन रेशियो। ठीक है, अब आ जाइए, अब जरा आगे बढ़ते हैं। अब जी वन निकालते हैं। जी वन कितना होगा, ए इंटू आर। ठीक है, तो आर ही रहने दीजिए अभी, क्योंकि इंटू करना है, अब हर जगह आर का वैल्यू ये रख के इंटू करने से अच्छा है कि अभी आर ही रहने दीजिए। ठीक है, जी टू कितना हो जाएगा, A R square, G three कितना हो जाएगा, ए आर क्यू, इस तरह से ये आपका जो जी एन होगा वो कितना हो जाएगा, ए आर का पावर एन। ठीक है, अब आ जाइए क्वेश्चन से, है ना, आपको मल्टीप्लाई करना है, यानी G one into G two into G three, ये आपका जी एन तक, इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना हो जाएगा, देखिए जी वन कितना है, ये आपका ए आर है, ए आर स्क्वायर है, ए आर क्यू है, इस तरह से ये ए आर का पावर एन, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, ए जो है वो कितना टाइम्स मल्टीप्लाई हो रहा है, है ना, एन टाइम्स आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं ना, जी वन से लेके जी एन तक, तो ए जो है वो एन टाइम्स मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। तो यहां से जब ए को आप दो बार मल्टीप्लाई करते हैं तो ए स्क्वायर होता है, तीन बार करते हैं तो ए क्यूब होता है, तो जब एन टाइम्स करेंगे तो ए का पावर कितना हो जाएगा, एन हो जाएगा। अब रही आर की बात, अब देखिए आर का पावर कितना है, वन है, यहाँ आर स्क्वायर है, ठीक है, मल्टीप्लीकेशन में है तो पावर क्या हो जाएगा, सबका ऐड हो जाएगा, ठीक है, एन तक, ठीक है। अब आपको फॉर्मूला मालूम होगा कि एक से लेके एन तक का जो सम होता है वो कितना होता है, n into n plus one by two, यही होता है ना। Sum of first n natural number जो होता है वो क्या होता है, n into n plus one by two होता है, ठीक है। अब आ जाइए, अब आपको सिंगल जीएम बताना है ना, और किसके टर्म में, ए और बी के टर्म में। आर माना हुआ चीज है तो आर के जगह पर अब यहां पर सेट कर दीजिए, आर के जगह पर आप सेट क्या कर दीजिए, ये आपका बी बाई ए, ठीक है, और इसका पावर कितना है, one by n plus one, ठीक है, और फिर इसका भी पावर आप रख दीजिए n into n plus one by two. क्या कर रहे हैं हम, आर के जगह पर जो इसका वैल्यू है ये सेट कर दिए, ठीक है, ये रहा। अब क्या होगा, यहां से देखिए ये और ये आपका कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो क्या बचा आपके पास, यहां ए का पावर n इंटू, यहां से आपके पास b बाई ए का पावर कितना बच गया, ऊपर ये n बाई टू बच गया, ठीक है। जब n बाई टू बच चुका है तो क्या हो जाएगा, यहां पर देख लीजिए, ये रहा आपका a का पावर n इंटू, है ना, अलग अलग पावर कीजिए तो यहां से ये b का पावर n बाई टू हो जाएगा और यहां से a का पावर n बाई टू, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहां पर n बाई टू है ना, या बेस सेम है पावर माइनस कर लीजिएगा तो n minus n by two, तो क्या बच जाएगा n बाई टू, और यहाँ b का पावर n बाई टू। इसको आप ऐसा लिख सकते हैं कि आपका a का power one by two into B का पावर वन बाई टू और इसका होल पावर n, ठीक है। अब ये दोनों पे पावर है तो यानी कहने का मतलब आप इसको रूट ए रूट बी लिखेंगे और वापस से एक रूट में रख लेंगे और इसका पावर कितना हो जाएगा, n हो जाएगा, ठीक है। तो अब जो यहां पर आपके पास आया ये कि रूट में जो आपका a इंटू बी दिख रहा है, इस चीज को आप क्या बोल सकते हैं, है ना, क्या बोल सकते हैं बोलिए, single G M between A and B, ठीक है, ए और बी के बीच का ये क्या है, सिंगल जीएम है, और इस पर पावर कितना है, एन है, इस पर पावर एन है। क्लियर है? तो हो गया ना प्रूफ। क्या था कि आपको प्रूव करना था कि product of n geometrical geometric means, तो प्रो-, यही प्रोडक्ट कर रहे हैं हम, product of n geometric means between two quantities, तो दो क्वांटिटीज आप क्या क्या माने, ए और बी, है ना, इज इक्वल टू तो single GM between this two quantity, है ना। तो nth पावर, nth पावर, तो देखिए इस पर पावर एन आ गया आपका, single geometrical between this two quantity, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग प्रूव कर लेंगे, ठीक है। तो यही रहा, अच्छा क्वेश्चन है, इस चीज को आप प्रैक्टिस कीजिएगा, बस कुछ नहीं है, जो कॉन्सेप्ट है, है ना, कि क्या होता है Geometric Mean, ठीक है, उसका कॉमन रेशियो हम लोग कैसे फाइंड आउट करते हैं, किस तरह से हम सिंगल, अ, जीएम को डिफाइन करते हैं और किस तरह से हम लोग एन नंबर ऑफ जीएम्स हम लोग फाइंड आउट करते हैं। बस ये सब कुछ बेसिक बात है, इसको याद रखिए, बाकी ये क्वेश्चंस तो खुद ब खुद बनेगा आपसे, ठीक है, है ना। अब यहां से सिंगल जीएम आया, अब यहां पर देखिए रूट ए बी आ गया, तो ये क्या है, सिंगल जीएम है आपका ए और बी के बीच का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। हाँ, तो इस तरह से आज का ये लेक्चर Geometric Mean किस तरह से हम लोग दो दिए हुए नंबर के बीच में इंसर्ट करते हैं, चाहे सिंगल हो, एक जीएम इंसर्ट करना हो, पांच करना हो, दस करना हो, बीस करना हो, एन नंबर ऑफ करना हो, तो बस आपके पास फॉर्मूला है। बस क्या है, आपको कॉमन रेशियो क्या होता है ये मालूम होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में। अब नेक्स्ट जो लेक्चर होगा उसमें हम लोग देखेंगे किस तरह से, अ, आपके अर्थमेटिक मीन और Geometric Mean के बीच में रिलेशन होता है। Thank you.